हेलो स्टूडेंट्स, हम twelfth class ITP subject lesson one data structure data संरचना पढ़ेंगे। जैसा आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा है, प्रोग्राम निष्पादन के दौरान मानों को संग्रहित करने, मानों को प्रयोग में लेने के लिए हम चर या वेरिएबल का प्रयोग लेते हैं। लेकिन चर या वेरिएबल एक समय में एक मान को ही संग्रहित कर सकते हैं। ऐसे में बहुत अधिक मात्रा में मानों को प्रयोग में लेना, उसके लिए बहुत अधिक वेरिएबल घोषित करना, उन्हें संभालना, व्यवस्थित करना, प्रयोग में लेना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। ऐसे में जब हमें बहुत अधिक मात्रा में मानों का प्रयोग करना हो तो हम चरों के बजाय डाटा संरचना, डाटा स्ट्रक्चर का प्रयोग करते हैं। तो इस प्रकार डाटा संरचना वह तकनीक है जो अधिक मात्रा में मानों को संग्रहित, व्यवस्थित या क्रियान्वित करने की अनुमति देता है। अब हम डाटा संरचना के प्रकार देखते हैं। डाटा संरचना के विभिन्न प्रकारों को सामान्यतः दो भागों में विभाजित किया गया है। साधारण या सिंपल डाटा संरचना, यौगिक या कंपाउंड डाटा संरचना। साधारण डाटा संरचना जब प्रिमिटिव या आधारभूत जैसे char, int, float, double data type का प्रयोग करते हुए डाटा संरचना घोषित की जाती है तो उसे साधारण या सिंपल डाटा स्ट्रक्चर कहते हैं। सिंपल डाटा स्ट्रक्चर सामान्यतः मानों को एक दिशा में या रेखीय रूप में संग्रहित करता है। यौगिक या कंपाउंड डेटा स्ट्रक्चर, इस प्रकार के data structure primitive data type के द्वारा या साधारण डाटा स्ट्रक्चर के द्वारा घोषित किए जाते हैं और ये रेखीय और अरेखीय दोनों रूपों में मानों का संग्रहण कर सकते हैं। साधारण डाटा डा, डाटा संरचना को दो भागों में वर्गीकृत किया गया है। एक आव्यूह एरे, दो संरचना स्ट्रक्चर। आव्यूह जब समान डाटा टाइप के अर्थात समान प्रकार के बहुत अधिक मानों को एक ही वेरिएबल नाम या एरे नाम के द्वारा संग्रहित किया जाता है या प्रयोग में लिए जाता है तो आव्यूह या एरे कहते हैं। यहाँ प्रत्येक मान एक ही नाम से पहचाना जाता है, लेकिन प्रत्येक को अपनी विशिष्ट इंडिविजुअल आइडेंटिफिकेशन पहचान के लिए एक विशिष्ट मान संख्या के रूप में दिया जाता है, जिसे इंडेक्स या सबस्क्रिप्ट नंबर कहते हैं। संरचना यह विभिन्न प्रिमिटिव डाटा टाइप अर्थात विभिन्न प्रकार के मानों का संग्रहण हो सकता है। जिस प्रकार आव्यूह मात्र एक प्रकार के मानों का संग्रहण करता है, संरचना एक से अधिक प्रकार के मानों का संग्रहण कर सकता है। जैसे आव्यूह रोल नंबर अर्थात 100 विद्यार्थियों 500 विद्यार्थियों के मात्र रोल नंबर अर्थात 100 पूर्णांकों का संग्रहण करेगा, जबकि संरचना 100 विद्यार्थियों के इंटीजर रोल नंबर्स का, कैर प्रकार के नामों का, फ्लोट प्रकार के फ़ीस का, अर्थात दो या दो से अधिक प्रकार के मानों का संग्रहण भी कर सकता है। यौगिक डाटा संरचना, इन्हें दो भागों में वर्गीकृत किया गया है, रेखीय लीनियर डाटा संरचना, अरेखीय नॉन लीनियर डाटा संरचना। जब डाटा संरचना एक ही दिशा में हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल, ऊर्ध्वाधर या क्षैतिज, अर्थात एक ही दिशा में मानों का संग्रहण करे तो रेखीय डाटा संरचना कहलाती है। लेकिन जब डाटा संरचना अरेखीय रूप में अर्थात ग्राफ या अलग-अलग स्तरों पर मानों का संग्रहण करता है तो वह अरेखीय या नॉन लीनियर डाटा संरचना कहलाता है। रेखीय डाटा संरचना के तीन प्रकारों का वर्णन हम यहाँ पढ़ेंगे। एक स्टेक, दो क्यू, तीन लिंक्ड लिस्ट। स्टेक यह एरे के रूप में घोषित किया जाता है, लेकिन इसमें मानों का इनपुट और आउटपुट दोनों क्रिया मात्र एक छोर से संपादित की जाती है और इन क्रियाओं को टॉप नामक वेरिएबल के द्वारा नियंत्रित किया जाता है। यदि स्टेक में मान डालना है अर्थात जुड़वाना है तो हम टॉप का मान बढ़ा देंगे। अगर स्टेक से कोई मान हटाना या मिटाना है तो हम टॉप का मान घटा देंगे। क्यू यह इनपुट एवं आउटपुट दोनों के लिए दो अलग-अलग छोरों का प्रयोग लेने की सुविधा देता है और इन दोनों छोरों को दो चरों के द्वारा रियर एवं फ्रंट के द्वारा कंट्रोल या नियंत्रित किया जाता है। इसे भी एरे के रूप में ही घोषित किया जाता है। लिंक्ड लिस्ट ये सामान्य डाटा एवं पॉइंटर अर्थात मिनिमम दो वेरिएबल्स का समूह है। यहाँ प्रत्येक मान नोड के रूप में दर्शाया जाता है और एक नोड अगले नोड से पॉइंटर के द्वारा जुड़ा जाता है। इसे एल एल भी कहा जाता है।
डाटा संरचना पर विभिन्न क्रियाएँ। डाटा संरचना में नया मान जोड़ने, किसी मान के स्थान में परिवर्तन करने, मान को बदलने, मान को मिटाने, मान को प्रयोग में लेने, इस प्रकार की विभिन्न क्रियाएँ संपादित की जाती है। इन्हें मुख्यतः सात क्रियाओं के रूप में देखते हैं। एक, इंसर्शन, दो, सर्चिंग, तीन, ट्रावर्सिंग, चार, मर्जिंग, पाँच, सॉर्टिंग, छः, अपडेट, सात, डिलीशन। इंसर्शन। डाटा संरचना के अंत में या किसी विशिष्ट इंडेक्स स्थान पर नया मान जुड़वाना इंसर्शन क्रिया कहलाता है। डाटा संरचना में किसी तत्व की खोज, उसकी उपस्थिति को ज्ञात करना सर्चिंग कहलाता है। डाटा संरचना के प्रारंभ से अंत या अंत से प्रारंभ की ओर प्रत्येक मान या तत्व पर क्रिया करना या उसे प्रयोग में लेना ट्रावर्सिंग कहलाता है। दो समान डाटा टाइप के अथवा अर्थात समान प्रकार के मानों को संग्रहित करने वाले डाटा संरचनाओं को एक दूसरे के आगे पीछे जुड़वा कर नया संरचना निर्माण करना मर्जिंग कहलाता है। डाटा संरचना में उपस्थित मानों को एक विशिष्ट क्रम अर्थात आरोही या अवरोही, असेंडिंग या डिसेंडिंग क्रम में व्यवस्थित करना सॉर्टिंग कहलाता है। डाटा संरचना में मान, उसके स्थान आदि में किसी भी प्रकार की बदलाव करना या उसमें परिवर्तन करना अपडेट क्रिया कहलाता है। डाटा संरचना में उपस्थित मान को मिटाना डिलीशन क्रिया कहलाता है। एल्गोरिथम। किसी भी प्रोग्राम को प्रोग्रामिंग भाषा में लिखने से पूर्व प्रोग्रामर उस प्रोग्राम से संबंधित सभी संभावित हलों को देखता है, जांचता है, परखता है। ये देखा जाता है कि कौन सा हल ज़्यादा अधिक प्रभावी रूप से समस्या को हल कर रहा है, कितने कम इनपुट्स का प्रयोग कर रहा है, कितनी कम मेमोरी का प्रयोग कर रहा है और जिसके अंदर गलती होने की संभावना सबसे कम हो और समस्या का हल सर्वाधिक सटीक हो। तो किसी भी प्रोग्राम को प्रोग्रामिंग भाषा में लिखने से पहले उसे प्रोग्रामर द्वारा या मानव द्वारा अपनी भाषा में क्रमबद्ध तरीके से लिखा जाता है। जिस प्रकार प्रोग्रामर हर छोटे-छोटे कार्य को इंगित करता है या computer को निर्देश देता है, उसी प्रकार एल्गोरिथम में भी प्रोग्राम में की जाने वाली प्रत्येक क्रिया पदों के रूप में अर्थात स्टेप के रूप में अलग अलग लिखी जाती है, लेकिन इसे संक्षिप्त लिखा जाता है और ये क्रम से होनी चाहिए। क्रम में किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं होना चाहिए। तो इस प्रकार हम देख सकते हैं एल्गोरिथम किसी प्रोग्राम या किसी समस्या के हल को मानवीय भाषा में संक्षिप्त और क्रम से पदों के रूप में प्रदर्शित करने का एक तरीका है। एक अच्छी एल्गोरिथम के क्या क्या गुण हो सकते हैं? एक अच्छी एल्गोरिथम में कम से कम ये गुण होने चाहिए। एक एल्गोरिथम सरल और साधारण हो, अर्थात प्रोग्रामिंग भाषाएँ वैसे भी जटिल होती है, लेकिन क्योंकि एल्गोरिथम हम मानवीय भाषा में लिख रहे हैं तो मानव के द्वारा लिखी गई भाषा मानव को अच्छी तरह से समझ आती है। तो एल्गोरिथम बहुत ही साधारण हो, सभी को तुरंत से समझ में आ जाए, यानी बहुत सरल हो। दूसरा गुण, यह कम से कम मेमोरी का प्रयोग करे, अर्थात इसे संग्रहण के लिए और निष्पादन के लिए दोनों ही कार्यों के लिए कम से कम मेमोरी लगनी चाहिए। ये बहुत अधिक मेमोरी प्रयोग में नहीं लेना चाहिए। और हमने देखा ही है कि जब एक प्रोग्राम, एक सॉफ्टवेयर कम मेमोरी प्रयोग में लेगा तो उसके निष्पादन की गति भी थोड़ी तीव्र हो जाती है। तो एक एल्गोरिथम का यह भी गुण है कि उसके निष्पादन की गति बहुत ही तीव्र होनी चाहिए। और अंतिम गुण फ्लो चार्ट के द्वारा प्रस्तुतिकरण। फ्लो चार्ट प्रोग्राम को चित्रीय रूप में प्रदर्शित करने का तरीका है। तो एक एल्गोरिथम ऐसी होनी चाहिए कि उसमें प्रयोग में लिए जा रहे इनपुट, प्रोसेस, आउटपुट सभी प्रकार की क्रियाएँ फ्लो चार्ट के द्वारा अर्थात पूर्व परिभाषित चिन्हों के रूप में प्रस्तुत की जा सके या हम उसे फ्लो चार्ट या चित्रीय रूप में प्रदर्शित कर सकें। एक एल्गोरिथम की गुणवत्ता मापने की इकाइयाँ। जैसा कि हमने बताया, एक प्रोग्राम को पूर्ण रूप देने से पहले या किसी समस्या के हल का चयन करने से पूर्व उसकी गुणवत्ता मापी जाती है। किसी भी समस्या का हल अनेक प्रकार से किया जा सकता है, लेकिन उनमें से किस तरीके का चुनाव करना है यह एल्गोरिथम की गुणवत्ता मापने के आधार पर निर्धारित किया जाता है। तो एक गुणवत्ता मापने की इकाइयों को हम दो रूपों में देख सकते हैं। एक है समय जटिलता, एक है स्मृति या मेमोरी जटिलता या कॉम्प्लेक्सिटी। दोनों ही जटिलताएँ न्यूनतम होनी चाहिए। अर्थात पहला समय जटिलता, जब एक एल्गोरिथम निष्पादन के अंदर कम से कम समय लेती है तो उसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी अच्छी मानी जाती है। एक एल्गोरिथम की समय जटिलता जितनी कम होगी उसकी गुणवत्ता उतनी ही अधिक होगी। समय जटिलता मुख्यतः एक प्रोग्राम या एल्गोरिथम के द्वारा स्वीकार किए जाने वाले इनपुट्स की संख्या पर आधारित करती है। अर्थात एक प्रोग्राम द्वारा लिए जाने वाले इनपुट की संख्या घटाकर या कम करके या अनावश्यक इनपुट्स को हटाकर उसकी समय जटिलता को बढ़ाया जा सकता है और एल्गोरिथम की गुणवत्ता को भी बढ़ाया जा सकता है। स्मृति जटिलता, एक एल्गोरिथम संग्रहण एवं निष्पादन में जितनी कम मेमोरी का प्रयोग करेगी उसकी गुणवत्ता को उतना ही अधिक हम बढ़ा सकेंगे। इसके लिए हम एल्गोरिथम द्वारा प्रयोग में ली जाने वाली मेमोरी या उसके द्वारा निष्पादन के जो समय प्रयोग में ली जाने वाली मेमोरी को घटाते हैं। यहाँ हमारा लेसन वन खत्म होता है। लेसन वन काफ़ी छोटा है, लेकिन अगर हम पिछले बोर्ड पेपर्स को लेंगे तो हम देखेंगे छोटे क्वेश्चन यानी वन और टू मार्क क्वेश्चन इसमें से काफ़ी आते हैं। काफ़ी से मतलब ये है कि 56 में से पाँच नंबर के आसपास तक इसमें से क्वेश्चन आ जाते हैं। तो जितना बड़ा एक लेसन है अर्थात छोटा है, उसके अकॉर्डिंग इसमें से काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं। आप सामने बोर्ड पर चार क्वेश्चन देख रहे हैं, ये आपके सेल्फ रिवीजन के या होमवर्क के क्वेश्चन है। पहला, डाटा संरचना को परिभाषित करें, डिफाइन Data Structure. दो, डाटा संरचना के प्रकार बताएं, write types of data structure. जिस तरह से मैंने वन बाई वन लिखे थे आप उस तरह से ना लिखें, इसे पिक्टोरियल फॉर्मेट में या ट्री स्ट्रक्चर में लिखें तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। थर्ड, एल्गोरिथम को परिभाषित करें, डिफाइन एल्गोरिथम। फोर, समय जटिलता एवं स्मृति जटिलता को समझाइए, define time complexity and space, space complexity. Thank you.